product of sum canonical और minimal forms देखिए जो हमारा sum of products होता है उसमें हम जो मारी mean terms होती है उनको लेते हैं जो कि one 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 होती है लेकिन product of sum में उल्टा होता है मैं इसे max terms में लेते हैं max terms होती हैं वो लेते हैं जो कि zero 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 होंगी sop form में हम zero को a compliment बोलते हैं और one को a बोलते हैं लेकिन post form में इसका उल्टा होगा product of sum zero को a बोलेंगे one को a compliment बोलेंगे बिल्कुल opposite तो इसके लिए सबसे पहले three variables है a, b, c, y हमारा जो function होगा वो होगा a इसको हम post form में लिखेंगे sop में नहीं लिखेंगे post में लिखेंगे post form के लिए a is equal zero होता है वो a के equal होता है zero है a plus plus आएगा b plus c a plus b plus c into अगर next तेखेंगे a plus b plus यह one है तो c compliment हो जाएगा a plus b plus c compliment one is equal to a compliment होगा ना यानि one है तो c compliment हो जाएगा next यह यह वाली है max term हमारी zero यानि a plus b compliment plus c compliment यह यह जो चीज है यह यह जो सारी है यह हमारी शो करती है post form को product of sum को यह हमारा sum है और यह standard canonical form होती है post form की जो tooth table से draw की जाती है जो की max terms को show करती है अब इस form को अगर मैं compliment कर दो इसी को अगर मैं compliment कर दो y compliment तो क्या होगा यहाँ पर a compliment into b compliment into c compliment plus a compliment into b compliment into c यानि opposite हो जाएगा इसका यह into है तो plus हो जाएगा यह plus है तो into हो जाएगा a compliment into b into c इस तरह से अगर compliment का again compliment कर दिया जाए यह compliment compliment से cancel हो जाएगा और इस कॉम्प्लिमेंट को उपन करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा A कॉम्प्लिमेंट, B कॉम्प्लिमेंट, C कॉम्प्लिमेंट का होल कॉम्प्लिमेंट इसका कॉम्प्लिमेंट प्लस था तो इंटू आजाएगा सेम इसी तरह A compliment B compliment C का compliment प्लस है तो इन्टू आ जाएगा A compliment B C का compliment अब इन तीनों का compliment open कर देते हैं तो हमारे पास क्या आएगा A compliment से compliment cancel होगे ना A plus B plus C into A plus B plus C compliment into A plus B compliment C compliment यानि कि यह जो form थी सेम यही equation फिर से आ गए compliment को again compliment करने से तो हम बात कर रहे हैं इसमें product of sum की तो आपको जिसमें जो question आएगा वो कुछ इस तना से आएगा capital M होगा यहाँ पर जो की max terms को show करेगा जानि कि A जो हमारे पास दिये होंगे उसकी जगाँ आपको zero put करना है सबसे पहले हम इसको देख लेते हैं इसको हम solve करेंगे A, B, A भी दोनों में common है इसको हम ऐसे लिख सकते हैं A plus B plus C into C compliment इस तरह से लिख सकते हैं यह क्या हो जाएगा? zero हो जाएगा अब A plus B, A plus B compliment, C compliment अब यहां से जब A plus B और A plus C होता है तो A plus B C लिख देते हैं उसे तेम इसी तरह से ही इसको भी आसे ही लिखेंगे A plus B, bracket में AB compliment plus C compliment इसको उन्थर multiply करेंगे तो A plus B, B compliment plus B, C compliment यह क्या हो जाएगा? zero तो A plus B, C compliment यह जो form होती है यह शो करेगी हमारी minimal form को इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं ना A plus B, A plus C compliment यह minimal post form को शो करेगी इसको हम game app से देखते हैं एक पार देखिए यही आएगा game app से zero की जगा हमने put करना है zero one की जगा put करना है zero और three की जगा put करना है zero एक तो हमारे पास यह वाली form बनेगी pair बनेगा और एक यह वाला pair बनेगा इससे हमें क्या मिलेगा? A compliment पहले इस प्यर के लिए A compliment B compliment यानि A compliment into B compliment प्रस इस प्यर के लिए क्या मिला है? A compliment C लेकिन यह तो हमारी soft form है हमें इसे convert करना है post form में post form क्या होगी? swap का opposite होगी इसलिए ही मैंने आपको बताया है कि compliment करके double compliment करते है उसका reason यह था बताने का इसको एक बर compliment करके double compliment करोगे तो हमारे पस यह आएगा यानि अगर मिलेगा post form में convert करनेंगे तो क्या आएगा? A, A compliment का है तो A आजाएगा into है तो plus हो जाएगा B compliment है तो B हो जाएगा plus है तो into आजाएगा bracket में A compliment है तो A हो जाएगा into है यहाँ पे and है तो और हो जाएगा plus हो जाएगा C है तो C compliment हो जाएगा यानि यह शो करेगा हमारी minimal post form को इस तरह से हम अपने product of sum जो हमारी canonical और minimal forms को शो करते हैं यह हमारी minimal forms होते हैं जिसमें सारे variables present नहीं होते हैं लेकिन जो canonical होते हैं उसमें सारे variables present होते हैं Thank you Thank you for watching this video आप और वीडियो के लिए हमारे चैनल Learn and Grow पे सब्सक्राइब कर सकते हैं Thank you